गुड मॉर्निंग किड्स ये क्या है? अरे हाँ ये तो हमने चुन्नू की फैमिली में देखा था। This is a house ये तो एक घर है। हम्म बिल्कुल हमारे घर जैसा। My home correct तो आज हम my home के बारे में बात करने वाले हैं, यानी कि हमारे घर के बारे में। लेकिन उसके पहले हम आज की डेट बताएँगे। What is the date today today is 19 July 2021 and what is the day today आज कौन सा दिन है? Today is Monday yes Sunday खत्म हो गया, छुट्टी खत्म हो गई एंड वापस से स्कूल तो बच्चों, ये होम क्या होता है? और ये क्या बहुत ज़रूरी होता है? होम यानी कि घर, वो जगह होती है जहाँ हम अपनी फैमिली के साथ रहते हैं, अपने मम्मी पापा, भाई बहन, दादा दादी के साथ। We live in our home with our family members. And who are our family members? Our brother, sister, our mother, father, grandparents, right? Hmm तो घर घर कितना ज़रूरी होता है? Is it really important to have a home क्या ये ज़रूरी है? क्या ये बहुत ज़रूरी है कि हमारे पास घर हो? बिल्कुल, अगर हमारे पास घर नहीं होगा तो हम कहाँ रहेंगे? सोचो, बाहर ओपन में रहना पड़ेगा, ट्री के नीचे में सोना पड़ेगा। और पता है घर क्यों ज़रूरी है? क्योंकि घर बिल्कुल मम्मी पापा की तरह होता है। हम्म पता है कैसे? जिस तरह से मम्मी पापा हमारे को प्रोटेक्ट करते हैं, उसी तरह से हमारा होम यानी कि हमारा घर भी हमें प्रोटेक्ट करता है। किस चीज़ से? बहुत सारी चीज़ों से। जैसे बहुत तेज गर्मी, बहुत तेज जब धूप होती है समर में तो हम कहाँ रहते हैं? कूलर कहाँ चलाते हैं? पंखा कहाँ चलाते हैं? घर में। So our home protects us from heat. हमारा घर हमें गर्मी से बचाता है, ठंड से बचाता है। जब बहुत ठंड का मौसम आ जाता है, विंटर सीजन आ जाता है, तो ठंडी ठंडी हवा चलती है। हम्म तो हमें उस ठंडी हवा से कौन बचाता है? हमारा घर, our home protects us. और देखो अभी कौन सा मौसम है बाहर?
मॉनसून सीज़न आ गया है, रेनी सीज़न। जब देखो अचानक से बारिश शुरू हो जाती है, कभी तो धीरे धीरे होती है और कभी बहुत तेज से बारिश होती है है ना? तो अगर हमारे पास में घर नहीं होगा तो हम बाहर रहेंगे और हम बाहर रहेंगे तो भीग जाएँगे। So our home also protects us from rain and dust. बारिश से भी बचाता है, धूल मिट्टी से भी बचाता है और पता है और किससे बचाता है? वेरी इंपॉर्टेंट, फ्रॉम एनिमल्स। हम्म देखो घर के बाहर में कितने सारे स्ट्रे डॉग्स हैं ना, जंगली कुत्ते इधर उधर घूमते रहते हैं। हम्म और बारिश के मौसम में कभी कभी कहीं कहीं से सांप भी निकल आते हैं, है ना? और कभी कभी तो कोई कोई जंगली जानवर भी आ जाता है कहीं कहीं पर। तो हमारा घर इन सब चीजों से हमें प्रोटेक्ट करता है। तो हुआ ना वो बिल्कुल मम्मी पापा की तरह, है ना? So house is very important for us. Okay, so what is house made of? घर किस चीज से बना होता है? क्या चीजें हैं जो मिलकर घर बनाती हैं? See, house is made of four walls. दीवारें होती हैं घर के अंदर में, विंडोज यानी कि खिड़कियाँ होती हैं, डोर्स यानी कि दरवाजे होते हैं, है ना? किसी किसी का ग्राउंड फ्लोर का घर होता है तो उसके घर के आगे में लॉन होता है। ये देखो, ये लॉन है, हम्म, जहाँ पे तरह तरह के प्लांट्स और बुशेस उग रहे हैं, ये देखा है ना? और किसी किसी का घर फर्स्ट फ्लोर का होता है, उनके घरों में बालकनी भी होती है। हम्म यहाँ देखो, ये घर का मेन डोर है और मेन डोर के बाहर में यहाँ पे थोड़ी सी जगह है, है ना? तो इस जगह को क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं पोर्च। ठीक है बच्चों, इसको बोलते हैं पोर्च। देखो घर के बाहर में लैंप भी टंगा हुआ है। जब रात को अंधेरा हो जाता है तो मम्मी पापा घर के बाहर की लाइट जला देते हैं ना। देखो इसमें छोटे छोटे विंडोज भी हैं, है ना? विंडो है, डोर है, हम्म लॉन भी है, लाइट्स लगी हुई हैं। So it is very important बच्चों कि हमारा घर घर में बहुत अच्छी सी रोशनी आती हो और अच्छी हवा भी आती हो। उसी को गुड होम बोलते हैं, यानी गुड हाउस बोलते हैं। ओके, एंड अपने घर को साफ सुथरा रखना भी बहुत जरूरी होता है। It is very important to keep our house neat and clean. और सिर्फ घर ही नहीं, घर के आसपास की जगह भी। देखो इन्होंने अपना घर कितना साफ रखा हुआ है।
कोई धूल मिट्टी, पत्थर, कंकड़ कुछ नहीं है। देखा? हम्म? तो ऐसे ही हमें भी अपने घर के आसपास की जगह को बिल्कुल साफ़ सुथरा रखना चाहिए। कूड़ा कचरा नहीं फेंकना चाहिए, नहीं तो मच्छर आ जाएँगे तरह तरह की बीमारियाँ फैलेंगी। We might fall sick हम्म है ना? देखें, इस घर को थोड़ा सा घुमा के देखते हैं। देखो, इसमें कितने सारे विंडोज़ हैं। साइड डोर भी है बाहर आने जाने के लिए। जितने विंडोज़ होंगे, उतनी ही रोशनी और हवा भी आएगी। और देखो, इन्होंने ग्रीनरी का कितना ध्यान रखा है। घर के चारों तरफ़ में सुंदर सुंदर प्लांट्स, ग्रास, बुशेस, ट्रीज सब उगाए हुए हैं, है ना? देखो, इनके पास में छोटी सी बालकनी भी है, राइट? विंडोज़ भी हैं। So it is a very pretty house. हमें भी अपने घर को सुंदर सुंदर बना के रखना चाहिए। अब मैं आपको दिखाऊँ कि घर में कौन कौन से कमरे होते हैं। आज हम सिर्फ़ एक ही कमरे के बारे में पढ़ेंगे और सुनेंगे, ठीक है? ये देखो बच्चों, ये कौन सा घर है? ये घर का कौन सा कमरा है? क्या आप बता सकते हो? यस, मैं आपको एक हिंट देती हूँ। ये देखो, छोटा सा डोर बना हुआ है, है ना? तो जब हम अपने घर का डोर खोल के अंदर आते हैं तो जो पहला कमरा होता है उसे क्या कहते हैं? सोचो, उसे कहते हैं drawing room, right? Drawing room यानी कि Living Room. उसके दो नाम हैं, उसे ड्राइंग रूम भी कहते हैं और Living Room भी कहते हैं। ये छोटा सा डोर बना हुआ है। यहाँ से जब हम अंदर आते हैं तो सबसे पहला कमरा ड्राइंग रूम कहलाता है, Living Room. तो इस कमरे की क्या इंपॉर्टेंस होती है? इस कमरे में क्या-क्या सामान होता है? ये देखो बच्चों, यहाँ पे सोफा सीट्स पड़ी हैं। सोफा सीट्स या सोफा, तो हम ड्राइंग रूम में सोफा रखते हैं। कई लोग सोफा के ऊपर में कुशन्स भी रखते हैं, है ना? और उन सोफा के सामने में क्या पड़ा होता है? एक टेबल रखते हैं, जिसे हम सेंटर टेबल या कॉफी टेबल भी बोलते हैं। आप चाहो तो आप उसे सिर्फ टेबल भी बोल सकते हो। चेयर्स रखी होती हैं बैठने के लिए, है ना? और क्या होता है ड्राइंग रूम में?
ड्राइंग रूम में टीवी भी होता है है ना? हम टीवी रखते हैं। सोफा पे बैठ के हम टीवी देख सकते हैं जब हमारा मन करता है तब। और बुक शेल्फ भी रखते हैं। बुक शेल्फ क्या होता है बच्चों? बुक यानी कि किताब, शेल्फ मतलब अलमारी, किताब वाली अलमारी। इसमें हम तरह तरह की बुक्स रखते हैं। देखो, मेरे पास भी एक बुक है, छोटी सी प्यारी सी बुक, तो वो मैंने इसमें रखी है। हम्म? ये बुक्स जो हैं आपकी स्कूल बुक्स भी हो सकती हैं, आपके मम्मी पापा की कोई मैगजीन या न्यूज़पेपर भी हो सकता है, या ये भी हो सकता है कि दादा दादी की कोई पूजा पाठ की किताब हो। तो जिस तरह की भी बुक्स हो वो हम बुक शेल्फ में रखते हैं, राइट? सोफा पे कौन बैठता है? हम्म, हम तो बैठते ही हैं, और कौन बैठता है सोफा पे? जब कोई मेहमान आता है हमारे घर पे, है ना? हमारे घर पे जब कोई गेस्ट आता है तो उसे हम कहाँ बिठाते हैं? क्या हम उन्हें सीधा बेडरूम में ले जाते हैं? नो, हम उन्हें ड्राइंग रूम में सोफा पर बिठाते हैं। फिर हम उन्हें पानी देते हैं। बच्चों, जब आपके घर में कोई मेहमान आता है तो आप क्या करते हो? मम्मी कोई आया है ऐसे बोल के अंदर भाग जाते हो? नो, ऐसे नहीं करना चाहिए। हमें उन्हें जो भी मेहमान आता है अच्छे से प्यारी सी स्माइल दे के विश करना चाहिए। नमस्ते, वनकम, या फिर कि गुड मॉर्निंग, गुड आफ्टरनून, जो भी उस समय दिन का टाइम है उस हिसाब से हमें उन्हें विश करना चाहिए और उन्हें बैठने के लिए कहना चाहिए। फिर जब मम्मी पापा उनसे बात कर रहे हों तो हमें एक ग्लास में, एक साफ गिलास में पानी भर के उस मेहमान को ऑफर करना चाहिए। ठीक है बच्चों? और यही नहीं, जब पापा भी ऑफिस से थक कर आते हैं तो क्या आप हमेशा मम्मी को ही पानी देने देते हो? कभी-कभी आपको भी पापा को पानी देना चाहिए। पापा will feel very happy. उनको लगेगा मेरा बच्चा तो कितना बड़ा हो गया, मेरा इतना ध्यान रख रहा है, है ना? और क्या करते हैं हम ड्राइंग रूम में? हम सोफा पे बैठते हैं और हम टीवी देखते हैं। वेरी गुड बच्चों, जब हम टीवी देखते हैं ना तो टीवी के बहुत पास में ऐसे चेयर लगा के बैठ के नहीं देखना चाहिए। इतनी पास से देखने से हमारी आईज कमज़ोर हो जाएँगी, खराब हो जाएँगी, फिर हमें ऐनक लग जाएगी। हम्म चश्मा चश्मा चढ़ जाएगा फिर हमारी आँखों पे। तो अच्छा नहीं लगता ना फेस। इसलिए ज़रूरी है कि टीवी को दूर से देखा जाए। ठीक है? ताकि हमारी आँखें खराब नहीं हो। मेरे पास में एक छोटा सा पियानो था, टॉय पियानो तो वो भी मैंने ड्राइंग रूम में रख दिया और सामने में चेयर रखी है ताकि जो भी ये पियानो बजाएगा वो इस चेयर पे बैठ के बजा सकता है। अच्छा अच्छा म्यूज़िक निकलेगा तो कितना मज़ा आएगा ना। और एक बहुत ज़रूरी बात है, जब हम चेयर पे बैठते हैं या सोफा पे बैठते हैं तो हमें अपने पैर कभी भी टेबल पे नहीं रखने चाहिए। It is bad manners okay हमें हमेशा सोफा पे बैठ के पैर नीचे करके बैठना चाहिए। पैर सामने टेबल के ऊपर रख के नहीं बैठना चाहिए। We should not sit with our feet on the table. It is wrong. It is bad manners. We should always sit on the sofa or chair with our feet down on the floor. यही बैठने का सही तरीका है। This is the right way to sit. Okay बच्चों, अब ये तो था मेरे पास में जो थोड़ा बहुत सामान था उससे मैंने ये एक ड्राइंग रूम बनाने की कोशिश की आपको दिखाने के लिए। अब हम ड्राइंग रूम में और क्या-क्या होता है उसके लिए बुक देखेंगे। ठीक है बच्चों?